पहले जब classes offline चला करती थी तो one-shot lecture जैसा कोई concept नहीं था लेकिन 2020 में जब COVID-19 आया education का बहुत तेजी से digitalization हुआ तो बहुत सारे edtech companies ने बहुत आची growth की और बात में इन ही companies ने अपने वीवर से बढ़ाने के लिए हमारे बीच one-shot lecture नाम का एक नया concept इंट्रोडियूस किया one-shot lectures को बच्चों ने बहुत पसंद किया जिस chapter को पहले teacher 20-20 घंटे class में पढ़ाते थे उसी chapter को one-shot lecture में teacher 3-4 घंटे में खतन कर देते हैं तो ये थो बच्चों को पसंद आना ही था आप सबसे बड़ा question ये आता है कि one-shot lectures को आपको follow करना चाहिए क्या आपके exam के लिए ये sufficient है भी या नहीं देखो मैं किसी और exam के लिए comment नहीं कर सकता बट अगर आप IIT J.E. की preparation कर रहे हो तो one-shot lecture से आपका काम नहीं चलने वाला one-shot lectures को आप तभी follow करना जब आपका exam पास आ रहा हो और आपको कम समय में ज्यादा syllabus कबर करना हो या फिर आपको revision करना हो I hope आपको चीजे समझाई होंगी मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और topic के साथ तब-बाइ